हम अक्सर जब भी किसी जिला के अधिकारी की बात करते हैं तो दो ही नाम आता है। पहला है DM और दूसरा है Collector. दोनों ही जिला प्रशासन के दो प्रमुख पद हैं। भारतीय प्रशासनिक व्यवस्था में जिला प्रशासन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इस जिला प्रशासन का नेतृत्व दो पदों, जिला मजिस्ट्रेट और जिला Collector द्वारा किया जाता है। हालाँकि कई बार लोग इन दोनों पदों को एक ही समझ लेते हैं, दोनों में अंतर समझ नहीं आता। तो आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में विस्तार से समझते हैं कि DM और Collector में क्या अंतर होता है और दोनों का क्या-क्या काम होता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप भी ये समझ जाएँगे कि दोनों में क्या अंतर है। तो बस आइए जानते हैं इसे। आइए दोनों ही पदों के बारे में थोड़ा जानें। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिला मजिस्ट्रेट या यू का है DM. इस DM का ही पूरा नाम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है। मजिस्ट्रेट शब्द लैटिन भाषा के मजिस्ट्रेटस से आया है, जिसका अर्थ होता है निर्णायक या प्रशासक, और इसके नाम के अनुरूप ही ये प्रशासक का काम करता है। इसके बारे में आगे हम और जानेंगे। जिला Collector डीसी। डीसी का पूरा नाम डिस्ट्रिक्ट Collector होता है। Collector शब्द का मतलब है इकट्ठा करने वाला। ये नाम ऐतिहासिक रूप से राजस्व इकट्ठा करने की उनकी जिम्मेदारी को दिखाता है और आज के समय में भी एक जिला Collector का यही काम होता है। आइए दोनों के बारे में इनके काम के माध्यम से समझते हैं। दोनों की कार्य और रिस्पॉन्सिबिलिटी। चाहे DM हो या फिर Collector, दोनों का काम एक जिला को सही से शांति व्यवस्था बनाकर नियम कानून का पालन कराते हुए उसे चलाने का है। दोनों का काम प्रशासनिक है। आइए दोनों के बारे में हम जानते हैं। जिला मजिस्ट्रेट। एक DM का मुख्य काम जिले में कानून व्यवस्था बनाए रखने का होता है। जिले में होने वाली घटना दुर्घटना के लिए ये प्राथमिक रूप से जिम्मेदार होते हैं। इसके अलावा एक DM दंड प्रक्रिया संहिता के तहत दंडात्मक कार्रवाई करने का अधिकार रखते हैं। जिले की शांति और कानून व्यवस्था के लिए एक DM सारे फैसले ले सकता है। साथ ही वो पुलिस बल के कार्यों का नियंत्रण और निर्देशन करने का भी काम करता है। जिले में होने वाले आपराधिक मामलों के लिए एक DM दंडाधिकारी के रूप में कार्य करते हैं। DM पूरे जिले के जेलों और लॉकअप के प्रशासन की देखरेख भी करते हैं। साथ ही जिले में होने वाली नेचुरल डिजास्टर्स या दंगों जैसी स्थितियों में भी राहत और बचाव कार्यों का संचालन भी DM के द्वारा किया जाता है। अब तो आप समझ गए होंगे कि एक DM का कार्य और जिम्मेदारी क्या-क्या होता है। तो आइए अब हम Collector के काम और जिम्मेदारियों को भी जान लेते हैं, ताकि आप दोनों के बारे में भली भांति जान लें और दोनों के अंतर को भी। जिला Collector, जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया, इसके नाम से ही इसके काम का पता चलता है। ये जिले में राजस्व प्रशासन के प्रमुख होते हैं। राजस्व यानी रेवेन्यू, ये एक तरह के सरकार के रेवेन्यू को इंस्पेक्ट करते और इसके सही से वर्क करने के लिए काम करते हैं। इनके मुख्य कामों की बात करें तो ये भूमि अधिग्रहण, लैंड रेवेन्यू और कलेक्शन, लैंड रिकॉर्ड्स का रखरखाव जैसे कार्यों का रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर होता है।
या यूँ कहें कि जमीन से जुड़े सभी मुख्य नियम कानून एक कलेक्टर देखता है। इसके अलावा नेचुरल डिजास्टर्स के दौरान रिलीफ कैंप और रिहेबिटेशन में भी ये अहम भूमिका निभाते हैं। राज्य सरकार और केंद्र सरकार के कई सारे सामाजिक कल्याण योजनाओं की देखरेख भी एक कलेक्टर करता है। एक कलेक्टर विभिन्न विभागों के बीच कनेक्शन स्थापित कर जिला प्रशासन का सुचारू रूप से संचालन करने में अहम भूमिका निभाता है। दोनों में मुख्य अंतर। अब तो आप दोनों के अंतर को समझ ही गए होंगे, लेकिन आइए अब हम आपको थोड़ा और विस्तार से समझा देते हैं। DM का दायरा मुख्य रूप से कानून व्यवस्था से जुड़ा होता है। वो जिले की कानून व्यवस्था को देखता है। वहीं डीसी यानी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का दायरा मुख्य रूप से रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा होता है। एक चीज है जो दोनों ही करते हैं, वह है जिले की देखभाल और जिले के सभी विभागों को सही से फंक्शन कराने में मदद। आइए इसे एक उदाहरण के मदद से समझते हैं। अब आप मान लीजिए किसी इलाके में जमीन पर कब्जा करने को लेकर विवाद हो रहा है। दो ग्रुप आपस में किसी जमीन के लिए लड़ रहे हैं। इस स्थिति में DM कानून व्यवस्था बनाए रखने और शांति बहाल करने के लिए जिम्मेदार होगा और वो इसके लिए काम करेगा। वहीं डीसी जमीन के असली मालिक की पहचान, दस्तावेजों की जांच कर विवाद का समाधान निकालने में सहायता करेगा। अब तो आप दोनों के काम को अच्छे से समझ गए होंगे दोस्तों। देखिए, DM और कलेक्टर दोनों ही जिला प्रशासन के महत्वपूर्ण पार्ट है। DM कानून व्यवस्था बनाए रखते हैं, वहीं कलेक्टर लैंड एंड रेवेन्यू का संचालन करते हैं। हालांकि दोनों के कार्य एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं और जिला प्रशासन का सही रूप से चलने के लिए दोनों का साथ में काम करना आवश्यक होता है। उम्मीद करते हैं अब आपको समझ आ ही गया होगा कि DM और कलेक्टर क्या होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन कर दीजिए और हाँ, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। कमेंट में बताएं कि आप क्या बनना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching.